ममश्कार, जैहिंद आप सभी का स्वागत है MS. स्वामी नाथन साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे पर आपको ये बता दें कि इनकी जो इतनी बड़ी बड़ी देन है रिकमेंडेशन्स है और जो इन्होंने किया है वो वाकई में पढ़े बिना इनसान ना एक्रिकल्चर समझ सकता है ना इन्वार्मेंट को समझ पाएगा ना एकनॉमिक एकॉलोजी को वो कभी समझ पाएगा इनकी देन जो भारत के लिए रही है शाद उसके लिए हम सभी इनके रणी रहेंगे हमेशा के लिए तो कि ओस समय था 1947 के बाद जब देश में फ्रमेंस, ड्रॉट स्रिकन एरियाज और ना जाने कितनी ही जाने जाती थी हम लोग इंपोर्ट करते थे अनाज बाहर से तब इनका खून खौला और इन्होंने बोला क्रिटिसाइज किया कि ये काम गलत हो रहा है आईए समझने की कोशिश करते हैं ऐसे महान इंसान की कहानी क्या रही है और भारत को क्या दिया है MS. स्वामी नाथन साहब कॉल ऐस्ट फादर और ग्रीन रेवलूशन 1925 में इनका जन्म होता है और इनको कहा जाता है कि ये अग्रिकल्चरल साइंटिस्ट होते ही लोग इनको खुदा मानते है उस फिल्ड के एग्रिकल्चर के इंगे रेवलूशन का नाम धीरे धीरे बदल कर एवर ग्रीन रेवलूशन कर दिया ये इनकी शक्सियत थी इसके साथ ही आप ये भी समझेगा बंगॉल फेमाई 1943 का 1925 में जन्मा इंसान 1943 में सोचिये 18 साल की अवस्था में इन्हों ने देखा कि वाकई में चीजी तबाह हो सकती हैं और यहां पर लोग मर सकते हैं इन पर बहुत बढ़ा असर परा इसका तब इन्हों ने देखा कि इतने लोग मिर रहे हैं थ्री मिलियन पीपल तीस लाख लोग परिष्ट तब इन पर इंपाक्ट पड़ा कि हम कब तक आखिर दूसरों से अनाज लेके काम चलाते रहेंगे और इनके उपर इतना इंपाक्ट पड़ा कि इन्होंने अपने आपको ही चेंज कर लिया इनको कहा जाता है from the United Nations Environment Program he is called as the father of economic ecology and he is actually back in the 1960s and 70s अगर आप देखेंगे तो हमारे पूरे भारत का अग्रिकल्चरल लैंड्सकेप इन्होंने बदल के रख दिया था ताकि हम self-sufficiency की तरफ जा सकें इनके अगर आप कहानी की बात करें या इनके कामों की बात करें एक से एक है plant genetics पर इन्होंने रिसर्च किया agricultural research produced a high-tech intervention in this wheat crops और wheat crop में कुछ ड्वार्फ का इन्होंने ऐसा entry किया कि wheat crops की इल्द बढ़ दी he created a wheat plant by crossbreeding seeds from Mexico with the local species that yielded plentiful gains compared to the traditional methods ये crossbreeding का technology उस समय की बात चल लएगी 1960s and so की बात चल लएगी है जब इन्होंने करना चालू किया he was responsible for developing varieties of crops that were incorporated with certain nutrients bio fortification that supplemented the health benefits मतलब bio fortification में भी इनका हाथ रहा है और इन चीजों में भी इनका हाथ रहा कि यहां पर grain production बढ़ने लगे आप आप और एक चीज़ समझेगा he was a great force behind developing the varieties of wheat and rice green revolution जब आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे wheat और rice का ही सबसे ज़्यादा उत्पादन बढ़ा उस समय और यही इसके पीछे थे अंडर स्वामी नाथासान स् लीडर्शिप एफर्स और लाउंच रहता इंटरनाशनल राइस रिसर्च सेंटर तो कल्टिवेट राइस विच सम अधर टेक्नोलजी कॉल एस C4 कार्बन इंटेंसिविकेशन और फिक्सेशन केपिबिलिटी नीचे कमेंट करके बताईएगा कि C3 और C4 क्या होता है और कैसे हमें UPC में योगदान देगा C3, C4 कार्बन फिक्सेशन जरू नीचे कमेंट करके बताईएगा इनेबलिंग इंप्रूव फोर्टो सिंथेसिस तो यहां पे आपकुस तो समझे होगे C3, C4 कही ना कही फोर्टो सिंथेसिस के तरीके से कुछ ना कुछ यह फरक करता है और इन्होंने जबर्दस खोज की और इन्होंने वीट राइस को ऐसे बढ़ा दिया ICCR में रिसर्च होने लगे कि राइस को भी ऐसे उगाया जा सकता है आगे और समस्ते है इंडिया वस हाइली डिपेंडेंट और इंपोर्ड इंपोर्स और एक्टम क्रिटिसाइज करते थे इनका एक वक्ता भी हमने पढ़ा उन्होंने लिखा था कुछ बात है भी हम आपको यसी बताएंगे जो पक्का मेंस में आपको लिखे आनी है इनके रिकमेंडेशन बड़े इंपोर्टेंट इन नाइटीन फिस्टी इन आपको यह बता दें नॉर्मन बर्लोग का नाम जो आप नॉर्मली पढ़ते हैं नोन फर हाइए इल्डिंग वराइटी सीट सेट चेंजिंग अग्रिकल्ट्टर लांस्केप इनके पाइए और चीजों को समयने कोशिश करियें और पुस फार्मर्स अक्रॉस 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 अच्छा प्रोड़क्त होगा और आज उसी का नतीज़ा है भारत के पास बफर स्टॉक अपना बना पड़ा है हम घबराते नहीं अगर बाहर भी अनाच कहीं पर कम पड़ेगा हम भेशते हैं बाहर भी स्वामी नाथन ट्रेंड फार्मर्स अवर्कमि अलिटरसी बारियर विकॉस अफिस एफर्ट अवरेज अगरिकल्चर प्रोड़क्शन इंक्रीस वं 12 मिल्यों टन्स तो 23 मिल्यों टन्स इंजस्ट वन क्रॉप सीजन इतना बढ़ने लगा समझीगा यह था स्वामी नाथन सर का बहुत बड़ा एक योगदान इसके साथ ही हम आपको बता दे कुछ चीजें आपको यहां पर दिखेंगी इनको कहा जाता था सम पीपल टाग्ड ही मैस कि इससे ज्यादा इंटरनाशनल अकॉर्ड या टाग कोई किसी को मिला ही नियास तक भारती को जितना इनको लोगों ने पहचाना और इनको जानने की कोशिश की 1986 he was awarded Albert Einstein world award imagine and swaminathan is actually considered as one of those influential people in the asian region where even other countries would hear about kin ko kya bol लहें कैसे बोलने हैं he was principal secretary to the ministry of agriculture 1979 again taking decisions swaminathan holds over 50 honorary doctorate degree एक से डिग्री था इनके पास और national commission of farmers के chairman रहे हैं और इन्होंने recommendation दिया जो जो हम आपको दिखाना चाहेंगा यह देखिएगा नाशनल commission of farmers की जब यह हैट थे 2004 से चेको लेके इन्होंने welfare of farmers की बात की और साफ इन्होंने कहा minimum support price मदद तो करता है पर वो तब वो ज्यादा मदद करेगा जब आप कोशिश करोगे जितना input cost है जितना cost of production है उसका 50% ज्यादा कर दो आप MSP सारे farmers की खुशाली हो जाएगी यह अभी तक implement पूरी तरीके से नहीं किया जा सका है पर हां इसके उपर चर्चाएं हमेशा होती रही है I must also say few things about him. He gave certain recommendations, please understand. The first recommendation was about land reform. He said that there must be distribution of ceiling, surplus and the wastelands to those people who may not be able to take up the land जिनके पास नहीं हो पा रहा है, उनको आप distribute करो. Recommended access to common property resources. One main cause was establishing a national land use advisory service. नहींने बुला land use advisory service बनाओ. इसका purpose क्या होगा? To connect land usage decisions with the ecological and other metrological decisions. बुले land use advisory service बनाओ. जो आज आप देखते हैं, चौपाल बना है, messages आते हैं कि अब यह उगाना, वो उगाना, यह सब इनके कहानी से हुआ, इनके देन से हुआ. तो land reform इनका पहला recommendation था. दूसरा recommendation इसके बारे हम आपको बताएं. और इनहीं के कहने के बाद से आप देखीएगा, green revolution कोई एक event नहीं हो, package है पूरा. उसमें सिफ high yielding variety seeds नहीं हो रही है. It is a package of irrigation, input, पैसा, land, सब कुछ डालना पढ़ रहा है. म.स्वामिदातन साभ उस समय भी irrigation के लिए बोलते थे. तीसरा अगर आपको दिखा है, objective of achieving higher productivity. Every year he has recommended for an higher productivity. He said that substantial increase in public investment in agriculture-related infrastructure, particularly in irrigation, drainage, land development, water conservation, research, etc. is needed to increase the crop yield. He wanted public participation too much into it. आज इसके साथ अगर हम आड करें तो हमें private participation भी चाहिए क्योंकि R&D पॉब्लिक में कम है, प्राइवेट में फिर भी ज्यादा होता है. He also recommended a formal credit system. He said that यहाँ पे कही न कहीं आप credit system को इतना formal बनाओ कि लोगों तक बहुत सके. They can take the formal credit and they can be saved from such people who are the money lenders who would charge exorbitant rates. और परेशान करेंगे आप ऐसा बनाओ. Integrated credit come crop livestock human health insurance package जो आज आपका किसान credit card है. वो यही तो है. स्वामी नातन साहब ने उस समय किसान credit card की बात कर ली थी. उसके बहुत साल बात यह opinion लोगों में आया कि इसको बना लेना चाहिता है. He is the genesis or genesis ही नहीं से होता है. देखिएगा. Food security. इन्होंने कहा recommend the implementation of a universal public distribution system. PDS चालू हुआ. किसने बोला? स्वामी नातन साहब ने. इन्होंने बोला कि भाई आप identify करो. किसको कितना दिक्कत है कहा पे ना चाहिए आप identify करो. He asked about food comfortification. Bio fortification. He was the one who talked about women's self-help group and the bank linkage program of self-help group. Swaminathan साहब did not only speak of agriculture, but farmers, but societal changes, but economic changes, but the venues. The whole package of development he spoke about. And he's also going to speak about one more thing. A very sad state of affairs that is existing. The suicide of farmers. और इन्होंने साहथ इसके लिए बोला. प्रिवेंट करो. आप अफोर्डबल हेल्थ इंसूर्स अप्रिमरी हेल्थ केर सेंटर दो. National Rural Health Mission बनाओ ताकि suicide hotspots में वहाँ पे मदद मिल सके लोगों को. State Level Farmer Commission, the representative of farmers. He wanted institutions to come up as representatives. Having such people who could actually work for the farmers at the ground level and can save them from dying. क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ा पढ़ता था. Debt trap. दूसरा failure of crops. अगर insured है मेरा crop, तो यह नौबत नहीं आगी. Debt trap में गर मैं ना फासू किसी के, तो यह नौबत में नहीं आएगी. इनका इसाफ कहना था कि village to be the assessor and not the block. Social security net that give old age support with health insurance. फिर से घुमफिर के बाद आती है insurance, social security की. और इनकी कहानी आपको हम बता दें. यह scientist के साथ साथ सिर्फ agriculture scientist ने, यह social scientist थे. इनी की देन हैं कि आज women empowerment की बात आप देख सकते हैं जब गाउं में आप जाएंगे. तो हम कहते हैं कि feminization of agriculture हो रहा है, पर यह आज महिलाएं हैं. तो decisions लेती हैं land के लिए और बढ़िया crop production आज देखने को मिलता है. खेर नमन है इनको. और बहुत सारी चीज़ें हैं, जो शायर इस session बहुत छोटा है, इनके हिसाब से इनका दायरा है बहुत बढ़ा है. But whatever I could have given you, यह directly means का question बना भी हुआ है, फिर से बनेगा. What are his recommendations? What has he given to us? That was MS Swaminathan सहाब and he's always going to be Amar amongst us. आईए, अब आपको ये भी हम बता दें कि अगर आपको जूड़ना है हमारे साथ, देखिए ऐसे topic जो होते हैं, नीज topics से directly exam में आते हैं और लिखने काम आता है. 333 learners हमारे यहां से rank पाए हैं, अगले आप होंगे तयार रहिएगा उसके लिए photograph रखे रहिए अपने पास. Excellent offer, 50% off के साथ-साथ, extension भी मिल ला है, अब और उससे आता हम लोग समझेगा कि कितना इसको affordable बना सकते हैं, we're having a lot of things now. CMC code डालिएगा, CMC, direct आपका लोग इन होगा, direct इसका admission लिए और आप हम से जुडिए, और आपको बता दे, we have got this Pryas batch starting from today, and this price you can see a return, plus some extension that you will get, so आपका अगले मेंस के लिए आपका लिए अपका अगले मेंस के लिए अपका लिए और रहेंगे, options already, we have started, you can look forward to this also, and EMI facility is available with us go ahead with this EMI facility also, that would be all from my side, thank you so much, take care, Jai Hind